क्या आपने भी किसी को गलत यूपीआई ट्रांजैक्शन कर दिया है? अगर हाँ तो फिर ये वीडियो आपको जरूर देखना चाहिए, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपने भी किसी पर्सन को या फिर किसी भी मर्चेंट अकाउंट यानी बिजनेस अकाउंट में गलत से यूपीआई ट्रांजैक्शन कर दिया है तो आप उसे कैसे वापस अपने अकाउंट में उस अमाउंट को ला सकते हैं। तो क्या है पूरा प्रोसेस जानने के लिए आज की इस वीडियो को इन तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। नोटिफिकेशन बेल कॉल पे क्लिक कर लीजिएगा ताकि मेरा वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज के टाइम में कहीं भी हम मार्केट में जाते हैं या फिर कोई भी अमाउंट हो, छोटा अमाउंट हो या फिर बड़ा अमाउंट हो, तो वहाँ पे हम डिजिटल पेमेंट करना, ऑनलाइन पेमेंट करना ज़्यादा पसंद करते हैं। बट बहुत टाइम क्या होता है कि हम जो यूपीआई ट्रांजैक्शन करते हैं यानी कि जो हम ऑनलाइन ट्रांसफ़र करते हैं, ऑनलाइन पेमेंट करते हैं, वो किसी गलत मोबाइल नंबर पे चला जाता है या फिर किसी गलत अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाता है। तो उस टाइम हमें ये समझ में नहीं आता है कि हमें क्या करना चाहिए जिससे कि हमारा अमाउंट हमें अकाउंट में वापस मिल जाए। तो उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ कि क्या प्रोसेस है, आपको कहाँ जाना होगा, किस तरीके से वहाँ पे क्या डिटेल ऐड करना होगा एंड आपका अमाउंट कितने दिन का प्रोसेस टाइम में वापस आ जाएगा। तो इसके लिए आप अपने डिवाइस में किसी भी ब्राउजर को ओपन कर लेंगे। ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ से आपको npci सर्च कर लेना है। npci सर्च करने के बाद यहाँ से आपका npci का ऑफिशियल वेबसाइट देखने को मिल जाएगा, इसको ओपन कर लेना है। वेबसाइट ओपन करने के बाद अगर आप मोबाइल फ़ोन में यूज कर रहे हैं तो फिर आपके ब्राउजर में कहीं भी देखेंगे आपका राइट साइड टॉप में या फिर डाउन में थ्री डॉट का ऑप्शन होगा, उस पर आपको क्लिक कर लेना है एंड यहाँ से डेस्कटॉप साइट को इनेबल कर देना है। डेस्कटॉप साइट को इनेबल करने से क्या होगा कि आपका जो मोबाइल का इंटरफेस है वो बिल्कुल डेस्कटॉप की तरह हो जाएगा, जिससे आप इजीली इस वेबसाइट को यूज कर पाएंगे। तो यहाँ से राइट साइड टॉप में आपका यहाँ से गेट इन टच का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। एंड यहाँ क्लिक करने के बाद यहाँ से आपका मिडल में UPI complaint मिल जाएगा, UPI complaint पे क्लिक कर लेना है। UPI complaint पे क्लिक करने के बाद यहाँ से कंप्लेंट के सेक्शन में सबसे ऊपर में यहाँ से आपका ट्रांजैक्शन का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको ट्रांजैक्शन पे क्लिक कर लेना है। एंड ट्रांजैक्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपका ट्रांजैक्शन से रिलेटेड बहुत सारे कुछ डिटेल्स आ जाएंगे, तो इसको आप यहाँ से अच्छे से रीड करके आप फिल कर देंगे। तो मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे क्या-क्या डिटेल आपको फिल करना है। तो यहाँ से ऊपर में मिल जाता है नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन, यानी कि आपका ट्रांजैक्शन का नेचर क्या है। तो जैसे कि इस पर आपको क्लिक कर लेना है। एंड यहाँ से दो टाइप के दो टाइप के ट्रांजैक्शन होते हैं, person to person and person to merchant. यानी कि नॉर्मली आपने किसी अकाउंट में mobile number to mobile number पे भेजा है या फिर नॉर्मली इंडिविजुअल अकाउंट में भेजा है। एंड दूसरा जो होता है वो मर्चेंट होता है, यानी कि किसी बिजनेस अकाउंट में आपने भेजा है। तो यहाँ से आपका जिस भी टाइप का ट्रांजैक्शन होगा उसको आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। एंड सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से नीचे में मिल जाता है सिलेक्ट इशू टाइप, तो आपको यहाँ से सिलेक्ट इशू टाइप पे क्लिक कर लेना है। एंड यहाँ से आपका किस टाइप का आपका क्या इशू है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि आपका इनकरेक्टली ट्रांजैक्शन हो गया है, तो यहाँ से आपका ऑप्शन मिल जाता है incorrectly transfer to another account, तो यहाँ से आपका incorrectly transfer to another account पे क्लिक कर लेना है।
एंड यहाँ से इसके नीचे में ऑप्शन मिल जाता है कमेंट्स का। तो यहाँ से नीचे में लिखा हुआ है provide brief about your issue not greater than 500 characters. तो यहाँ से आपका जिस भी टाइप का कंप्लेंट है, जो भी आपका इशू है, उससे रिलेटेड यहाँ से आपका कुछ कमेंट से लिख देना है, यानी कि यहाँ पे डिस्क्राइब करना है कि आपका क्या प्रॉब्लम है। तो वो आपका 500 कैरेक्टर से कम होना चाहिए। एंड इसके नीचे में यहाँ से आपका ऑप्शन मिल जाता है ट्रांजैक्शन आईडी का। तो आप जब भी आपने जब पेमेंट किया होगा तो आप पेमेंट हिस्ट्री में जाकर के देखेंगे उस यूपीआई एप्लीकेशन के, तो वहाँ से आपका ट्रांजैक्शन आईडी शो कर देगा। तो यहाँ से अभी डिस्प्ले पे आपको ट्रांजैक्शन आईडी शो कर रहा होगा। इसी तरीके से आपका ट्रांजैक्शन आईडी होगा पेमेंट हिस्ट्री में, तो वहाँ से आप देख करके यहाँ से ट्रांजैक्शन आईडी को टाइप कर लेंगे। एंड यहाँ से नीचे में मिल जाता है बैंक नेम। तो यहाँ से आपका जो भी बैंक होगा वो बैंक आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है एरो पे क्लिक करके। एंड इसके नीचे में मिल जाता है वीपीए। तो वीपीए का मतलब होता है वर्चुअल पेमेंट एड्रेस। तो यहाँ से आपका जो भी वीपीए होगा वो आप देख लेंगे और यहाँ से ऐड कर लेंगे, यहाँ से टाइप कर लेंगे। एंड इसके नीचे में मिल जाता है अमाउंट का ऑप्शन। तो आपका जो भी अमाउंट होगा, जो एक्यूरेट अमाउंट होगा, अगर नॉर्मली जैसे कि मान लो 500 है तो यहाँ से आप 500 लिख लेंगे। एंड अगर आपका 545 पैसा या फिर 583 पैसा या फिर जो भी अमाउंट है उसको आपको टोटल यहाँ पे लिखना है। जो अमाउंट रुपया में है रुपया में भी लिखना है, एंड जो पॉइंट दे करके पैसा में है पैसा में भी यहाँ से आपको लिखना है। तो यहाँ से आप अमाउंट लिख लेंगे। एंड उसके नीचे में यहाँ से आपका मिल जाता है डेट ऑफ ट्रांजेक्शन। तो यहाँ से आपका जो भी डेट होगा ट्रांजेक्शन का, जिस दिन भी आपने ट्रांजेक्शन किया होगा उस डेट को आपको यहाँ से टाइप कर लेना है। एंड उसके नीचे में यहाँ से आपका अपना ईमेल आईडी दे देना है। एंड उसके नीचे में यहाँ से आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर देना है, जो जिस मोबाइल नंबर से आपका यूपीआई अकाउंट बना होगा, जो आपके बैंक में होगा, उस नंबर को यहाँ से आपका ऐड कर लेना है। एंड उसके जस्ट नीचे में यहाँ से आपका एक अपडेटेड बैंक अकाउंट का जो पीडीएफ फॉर्मेट में आपको बना लेना है और यहाँ से अटैच कर देना है। जो कि आप ध्यान रखेंगे कि जो आपका वो अटैच जो आप फाइल करेंगे वो दो एम बी से कम हो, ज़्यादा का नहीं होना चाहिए दो एम बी से। तो वो आप यहाँ से अटैच कर लेंगे एंड यहाँ से फाइनल आपका सबमिट का ऑप्शन मिल जाता है। तो आप फिल करने के बाद एक बार अच्छे से रीड कर लेंगे, एक बार अच्छे से मिला लेंगे कि आपने जो भी डिटेल यहाँ से फिल किया है वो बिल्कुल ही सही होना चाहिए। तो मिलाने के बाद यहाँ से फाइनल आप सबमिट पे क्लिक कर देंगे। देन कुछ टाइम लगेगा, कुछ प्रोसेस होता है, एक या दो वीक लगेगा, देन आपके अकाउंट में आपका अमाउंट वापस से आ जाएगा वेरीफाई होने के बाद, अगर सही होगा तो। एंड अगर कोई भी मिस्टेक होगा, गलत इन्फॉर्मेशन आपने दिया होगा, तो फिर आपका अमाउंट वापस नहीं होगा। तो इस चीज़ को आप यहाँ से केयरफुली रीड कर लेंगे, केयरफुली देख लेंगे कि आपने जो भी डिटेल्स यहाँ पे फिल किया है वो सही होना चाहिए। एंड सबमिट कर देंगे, देन आपका अमाउंट कुछ देर प्रोसेस के बाद आपके अकाउंट में वापस आपका अमाउंट आ जाएगा। तो अगर आपने भी कोई गलत अकाउंट में अमाउंट भेज दिया है, ट्रांसफ़र कर दिया है, तो फिर आप इस npci website की मदद से अपने गलती से भेजे हुए अमाउंट को अपने अकाउंट में वापस से मंगा सकते हैं। तो आई थिंक आपको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगी हो। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। फिलहाल के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं मेरे अगले वीडियो के साथ।